So hello everyone I am Kirin and welcome back to my channel and my channel name is In Mom On Duty So आज मैं रिव्यू करूंगी पतांजली हर्बल काजिल इसकी कोस्ट है 90 रुपीज और ये इसी ली पतांजली के शॉप्स में अविलेबिल है So इसके अंदर है कैस्टर ओईल, अलमंड ओईल, आमला, हरड, बेडा, यश्टी मधू और रिसॉट और इसके अंदर है ओटमेंट काजिल So आप देख सकते हैं इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरह की है और ये इसी ली खुल जाता है So ये बहुत travel friendly और handbag friendly product नहीं है क्योंकि ये जो click है वो बहुत easily खुल जाता है उसके बाद हम देखेंगे कि जो packaging की quality है वो बहुत ही local है Easily अगर गिर गया 2-3 भार तो तूट जाएगा तो basically इसकी जो packaging है वो भी बहुत impressive नहीं है अभी हम देखेंगे कि easily bullet खुल जाता है like it's very smooth and it's very like बहुत loose है ये जो on-off की click वाली चीज है ये बहुत जादा loose है Then ये जो काजिल मैंने अभी मेरी आखों में लगाया हुआ है आप देख सकते है And मैं इसको यहाँ पे आपके लिए swatch करूंगी So आप देखेंगे कि ये easily glide हो गया है But इसकी जो intensity है ये बहुत जादा dark नहीं है अगर आप इसको 2-3 बार swipe करते हो तब इसका जो darkness है वो पता चलता है So overall मुझे इस तरह के काजिल पसंद नहीं है जिसको आप 2-3 बार लगा और उसके बाद वो जो blackness है वो आपको दे So basically ये बहुत जादा pigmented नहीं है उसके बाद मैं बात करूगी इसमें camphor है camphor means kapoor and kapoor की जो smell है इसमें easily noticeable है and मैं जब camphor वाली चीज़े अपने आँखों में लगाती हूँ तो मेरी आखे थोड़ी देर के लिए थोड़ी watery हो जाती है जो मुझे बहुत जादा uncomfortable feel करवाती है so guys मैंने जब इसको आखों में लगाया तो मेरी आख watery हो गई as well as जो water के वज़े से जो मैंने काजल लगाया था वो easily जो काजल की black intensity थी वो बहुत ही fade down हो गई and जो मेरा काजल smudge होके मेरी watery eyes के वज़े से जो काजल smudge हुआ वो मेरे lower eyelash पे थोड़ा सा spread हो गया so overall मैं बोलूँगी अगर आप makeup लगा रहे हो and इसको use कर रहे हो then guys please आप इसको use ना करें या makeup लगार के आप कहीं बहार जाने वाले हो तो ये एक बहुत ही खराब option होगा क्योंकि ये आपकी eyes, मेरी eyes तो watery करता है as well as ये smudge proof भी नहीं है so that's the really bad thing about this उसके बाद मैं बोलूँगी कि अगर आपको morning में एक बहुत सुंदर और beautiful eyes चाहिए तो आप इसको रात में लगा के सोईए और morning में आपको एक बहुत nicely eyeliner look वाली eyes मिलेगी so अगर आपको go option पसंद है तो आप उसके लिए इसको use कर सकते but normal makeup के लिए मैं आपको इसको recommend नहीं करूँगी क्योंकि ये smudge proof भी नहीं है बहुत जादा watery कर देता है eyes को long lasting नहीं है pigmented नहीं है so overall patanjali के इस herbal kajal को मेरे तरफ से totally thumbs down है totally thumbs down so guys ये है patanjali herbal kajal का review जो की honest review था मैं आशा करती हूँ कि आपको ये review पसंद आया होगा अगर ये review आपको पसंद आया तो please share with your friends and thanks for watching and if you really like the video please subscribe for my channel so till then bye